नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका e-zenith के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर और मेरा नाम अनिकेत जैन है। RPSC FIRST GRADE SCHOOL STUDENTS का सबसे पहले मैं welcome करता हूं इस वीडियो के अंदर, क्योंकि ये वीडियो जो है वो RPSC FIRST GRADE paper second chemistry के लिए प्रिपेयर किए जा रहे हैं और मैं आप लोगों को ऑर्गेनिक केमिस्ट्री यहाँ पर सिखाने वाला हूँ। तो देखिए स्टूडेंट्स, जल्द ही वैकेंसी आने वाली है फर्स्ट ग्रेड की जो है, और इसी हिसाब से हम लोग प्रिपेयर करके चल रहे हैं। तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मैं बिना टाइम वेस्ट किए आप लोगों को सबसे पहले ये बता देता हूं कि हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं सीक्वेंस से कंप्लीटली पूरे सिलेबस के अंदर। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं आप लोगों से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन आप लोगों के सामने रखा जा रहा है सिलेबस कि क्या-क्या किस सीक्वेंस से हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को RPSC FIRST GRADE लेवल की डिस्कस करेंगे। फर्स्ट पहला जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे वो होगा जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जिसे GOC के नाम से जाना जाता है। कैंडिडेट्स, जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर हम लोग stability of intermediate, acidity, basicity और एरोमेटिसिटी, ये चार मेजर टॉपिक जहां से चार से पांच क्वेश्चन कंफर्म बनते हैं वो डिस्कस करेंगे। Stability of intermediate, aromaticity, acidity और बेसिसिटी। पहला टॉपिक हम लोगों का होगा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जिसे आज इस वीडियो के अंदर इसका पहला चैप्टर मैं आज इस वीडियो में शुरू करने वाला हूं जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। तो पहला GOC टॉपिक होगा। दूसरा टॉपिक एज यूजुअल GOC के जस्ट बाद जो देखा जाता है आइसोमेरिज्म। आइसोमेरिज्म के अंदर स्टीरियो केमिस्ट्री आ जाती है, स्टीरियो केमिस्ट्री स्टूडेंट्स, और इसमें वही सिलेबस टू सिलेबस जो काम की चीज है RPSC FIRST GRADE की, जिसमें RS nomenclature, EZ nomenclature, conformational of normal butane, ethane and cyclohexane जो आपके सिलेबस में मेंशन है टू द पॉइंट, पहले तो वो चीज, और इसके अलावा कुछ ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म वगैरह के कंसेप्ट्स आप लोगों के सामने आएंगे। तीसरा टॉपिक, जैसा कि आप जानते हो GOC आइसोमेरिज्म के जस्ट बाद में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़े जाते हैं रिएक्टिव इंटरमीडिएट्स। रिएक्टिव इंटरमीडिएट्स, हाँ, क्रियाशील मध्यवर्ती जो रिएक्शन के बीच में बनते हैं, carbocation, carbanion, carbon radical, carbene, nitrene, benzyne, ये छह इंटरमीडिएट, उनसे रिलेटेड उनकी method of preparation, chemical reactions सारी इसमें आ जाएंगी, ठीक है। उनसे संबंधित कुछ नेम्ड रिएक्शंस वो भी इसमें आ जाएगी। रिएक्शन इंटरमीडिएट तीसरा टॉपिक होगा हम लोगों का। चौथा एज यूजुअल रिएक्शन मैकेनिज्म, तो छात्रों ध्यान दीजिएगा कि रिएक्शन मैकेनिज्म के अंदर एडिशन, सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन और रीअरेंजमेंट, और जो RPSC first grade post graduation level पर ऑर्गेनिक में मेंशन है S N one, S N two, E one, E two, S N I, वो भी सब इसमें आ जाएगी, जहां से कंफर्म दो से तीन क्वेश्चन बैठते हैं। तो ये चार बेसिक और पांचवा एक और टॉपिक रह जाता है ऑर्गेनिक में जो अलग से सिलेबस में मेंशन नहीं होता लेकिन पूरी ऑर्गेनिक में काम करता है, जिसका नाम है nomenclature of organic compound, nomenclature of compounds. Students, इसमें ट्राइवियल और आईयूपीएसी दोनों ही नाम जो पूरी ऑर्गेनिक में आपने देखा होगा आरपीएससी के फर्स्ट ग्रेड के प्रीवियस पेपर्स के अंदर कि नाम दे के सवाल रिएक्शन पूछ लिए जाते हैं। यदि नाम से स्ट्रक्चर बनाना आता है तो आप उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। ओवरऑल नॉमेनक्लेचर इस चैप्टर में डिस्कस होगा। पांच basic chapter GOC, isomerism, reaction intermediate, reaction mechanism और नॉमेनक्लेचर, ये बेसिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पहले डेवलप करेंगे। और ऐसा नहीं है कि इसमें बहुत ही ज्यादा डिटेल में हम चलने वाले हैं, टू the point जहां से क्वेश्चन बैठते हैं वो चीज चलने वाली है इन पांचों के अंदर। इसके बाद चैप्टर वाइज हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आगे बढ़ेंगे। चैप्टर वाइज, चैप्टर में स्टूडेंट्स, चैप्टर में हम चैप्टर्स में जो है जो फर्स्ट ग्रेड के सिलेबस में मेंशन है वो चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसे पहला चैप्टर शुरू होगा हाइड्रोकार्बन एलिफेटिक एल्केन का, दूसरा चैप्टर आप लोगों का होगा एल्कीन का, तीसरा जो होगा इसी के अंदर एल्काडाइन का। क्योंकि एल्काइन को अलग से सिलेबस में अभी तक नहीं लिखा हुआ है इसलिए एल्काइन अलग से हम डिस्कस नहीं कर रहे। एल्केन, एल्कीन और एल्काडाइन, ये हाइड्रोकार्बन पोर्शन आ गया। इसी के अंदर आगे देखा जाएगा हेलो एल्केन, हेलो एल्केन और हेलो एरीन। एक बार ब्रीफ इंट्रोडक्शन जरूरी है कि क्या-क्या चीजें देखने वाले हैं। एराइल हेलाइड्स भी बोलते हैं। देखिए alkane, alkene, alkadiene, halo alkane, halo arene या एराइल हेलाइड्स और एरीन यानी बेंजीन वाला चैप्टर। और स्टूडेंट्स आप सिलेबस को देखते हो, RPSC FIRST GRADE के सिलेबस को आपने देखा होगा, एरीन वाले चैप्टर के अंदर एरोमेटिसिटी मेंशन है, लेकिन इसको हम जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पहले ही कर चुके होंगे। एरोमेटिसिटी का कंफर्म क्वेश्चन आता है और बेंजीन के तो क्वेश्चंस अलग से आते ही आते हैं। तो ये बेसिक पहले देखो चैप्टर में हम एरीन हो गया, एरीन के बाद में हम लोग जो है नेक्स्ट बात करते हैं कार्बोनाइल वाले चैप्टर की। कार्बोनाइल वाले चैप्टर्स में चैप्टर के अंदर आ जाते हैं एल्डिहाइड और कीटोन। कार्बोनाइल वाले चैप्टर में क्या आता है? एल्डिहाइड और कीटोन और उससे रिलेटेड रिएक्शंस। तो सारी नेम्ड रिएक्शंस जो हैं जो फर्स्ट ग्रेड के सिलेबस में हैं, all condensation reactions, aldol, Perkin, Knovel, gel stop, benzoin, Reformatsky, Mannich, हाँ, बेयर विलिगर, हम्म, इसके अलावा मीरवाइन पॉन्ड्रॉफ वर्ली, ओपन और ऑक्सीडेशन, ये सब पूरी नेम्ड रिएक्शंस जो है विद कॉन्सेप्ट यहां आ जाएगी कार्बोनाइल वाले चैप्टर के अंदर। नेक्स्ट जो चैप्टर इसमें चलता है वो चलता है carboxylic acid and their derivatives, and their derivatives. समझ गए होंगे डेरिवेटिव्स में एसिड के क्लोराइड, एस्टर, एमाइड, एनहाइड्राइड, ये सब इसमें आ जाते हैं। तो कार्बोक्सिलिक एसिड जैसा कि सिलेबस में RPSC FIRST GRADE में दिया हुआ है वैसे ही हम लोग चैप्टर वाइज चलेंगे। सिलेबस में एल्काइन को अलग से नहीं लिखा हुआ, इसलिए अलग से एल्काइन का चैप्टर नहीं देखेंगे। एल्कोहल्स, एल्कोहल्स को ध्यान दीजिएगा कैंडिडेट, एल्कोहल्स को नहीं लिखा हुआ है अलग से, इसीलिए एल्कोहल्स को भी हम लोग जो है अलग से नहीं देखेंगे। उसकी जो भी रिएक्शंस अलग-अलग चैप्टर में आएंगी वो देखते चलेंगे। और इन चैप्टर्स में हमें करना क्या है, हमें मेनली इन चैप्टर्स के अंदर मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखना है, इनका फिजिकल प्रॉपर्टीज को फोकस करना है, और उसके बाद सबसे लास्ट में उनकी केमिकल रिएक्शंस को देखना है। नॉमेनक्लेचर आप लोगों का पहले ही नॉमेनक्लेचर में क्लियर हो जाएगा। एसिडिटी बेसिसिटी के जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं वो आप लोगों के GOC में तैयार हो जाएंगे, स्टीरियो के कॉन्सेप्ट्स आप लोगों के यहां तैयार हो जाएंगे। तो बचा क्या, method of preparation, chemical reaction, हाँ, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टी, ये डिस्कस करते चलेंगे चैप्टर वाइज। और सीधे उन्हीं चीजों पर जो सार है, जो आरपीएससी पूछता है जनरली, उससे संबंधित चीजें डिस्कस की जाएगी। ध्यान रखना, carboxylic acid and their derivative के बाद जिस चैप्टर का नंबर आता है वो होता है नाइट्रोजन कंटेनिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। और students, nitrogen containing organic compounds के अंदर हम लोग क्या देखते हैं, नाइट्रो, एमाइंस और बेंजीन डाइएजोनियम सॉल्ट। ये तीन हमारे सिलेबस में लिखा हुआ है, नाइट्रो, एमीन और डाइएजोनियम सॉल्ट, और उसके एप्लीकेशन पोर्शन को हमें देखना है। नाइट्रो में रिडक्शन, एमीन में ऑक्सीडेशन और डाइएजोनियम सॉल्ट के synthetic application with coupling reaction. समझ में आ रही है? नाइट्रोजन कंटेनिंग के बाद में पीजी लेवल पर जो हम लोगों के RPSC FIRST GRADE में पीजी लेवल पर जो सिलेबस में डाला हुआ है वो है phenol ether epoxides. Post graduation level पर इसे डाला हुआ है फिनॉल ईथर। मैंने कहा ना आप लोगों से अल्कोहल्स नहीं लिखा हुआ है, क्या है मेंशन, फिनॉल ईथर इपॉक्साइड, इनके फिजिकल केमिकल रिएक्शन एंड इनकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन, ये देखते हुए चलेंगे। फिर इसके बाद में देखिए ये चैप्टर्स तो हम लोगों के चल ही रहे हैं, कुछ चैप्टर्स हैं जो टू द पॉइंट डायरेक्ट याद रखने वाले होते हैं, जैसे कि बायोमोलिक्यूल्स, बायोमोलिक्यूल्स हम लोगों के सिलेबस में है और यहां से कम से कम पांच से छह क्वेश्चन निकलते हैं बायोमोलिक्यूल्स में, क्योंकि carbohydrate, amino acid, protein, vitamins, enzyme, ये सब इसमें आ जाते हैं। तो इससे कम से कम चार से पांच question RPSC first grade biomolecule से निकलते हैं। ये senior secondary level elementary criteria देख के चलना है। और एक है हमारे पॉलीमर, और इसी में मेंशन किया हुआ है ड्रग्स। तो पॉलीमर और ड्रग्स से कम से कम चार पांच क्वेश्चन, पांच से छह क्वेश्चन, क्योंकि पॉलीमर से निकलते हैं दो से तीन क्वेश्चन और ड्रग्स से निकलते हैं दो से तीन सवाल, तो पांच से छह क्वेश्चन, मतलब ये पोर्शन जो है बायोमोलिक्यूल, पॉलीमर और ड्रग, जिसमें सीधे याद रखना होता है, सीधे ड्रग्स में तो आपको सीधे याद रखना है कि कौन सी ड्रग क्या काम करती है, तो ये वाला पोर्शन कम से कम दस से ग्यारह सवाल निकालता है, तो इसे छोड़ के नहीं चलना किसी भी हालत में, इसे लास्ट मोमेंट तक भी याद करके चलेंगे। ऐसे ही ये वाला पोर्शन कार्बोनाइल और नेम्ड रिएक्शन, ये निकालता है कम से कम दस से ग्यारह क्वेश्चन। आपको बता दूं overall organic total subject chemistry निकालता है एक सौ बीस सवाल। हाँ, टोटल एक सौ बीस क्वेश्चंस केमिस्ट्री के हैं, उनमें से पचास क्वेश्चंस, पचास सवाल ऑर्गेनिक, क्योंकि बड़ा पोर्शन ऑर्गेनिक आप सिलेबस उठा के देख लेना फर्स्ट ग्रेड का, तो बड़ा पोर्शन ऑर्गेनिक है, इसलिए पचास क्वेश्चन वेटेज रखते हैं अपने आप में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के। ये तो है बायोमोलिक्यूल, ये पॉलीमर, फिनॉल, ईथर। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा चीजें जो हमारे मेंशन है सिलेबस में, जैसे कि अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कार्बोनाइल्स, इसमें क्या मेंशन है, माइकल रिएक्शन, नेम्ड रिएक्शन जो है, और एक मेंशन है फेवरास्की, फेवरास्की रीअरेंजमेंट। तो ये लास्ट में हम लोग देखने वाले हैं। और इसके अलावा स्पेक्ट्रोस्कोपी, स्पेक्ट्रोस्कोपी में ऑर्गेनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी है कौन कौन सी है, यूवी, एनएमआर और आईआर, ये तीनों स्पेक्ट्रोस्कोपी हो गई। इसके अलावा एनवायरमेंटल केमिस्ट्री, हम्म, और एनवायरमेंटल केमिस्ट्री में हम लोगों के क्या है सिलेबस में, ozone layer depletion, global warming, green house effect, ये तीन चीजें हैं। और यहां से एक, एक क्वेश्चन मैक्सिमम बैठता है। अच्छा देखो, पीजी लेवल पर एक और चीज हम लोगों के मेंशन है सिलेबस में, pericyclic reactions and photochemistry of alkene, photochemistry of, तो फोटोकेमिस्ट्री ऑफ एल्कीन तो बहुत छोटा सा पार्ट है, लेकिन पेरीसाइक्लिक में इलेक्ट्रोसाइक्लिक, साइक्लोएडिशन, सिग्माट्रॉपिक, ये तीनों रिएक्शन हम लोगों के मेंशन है। यहां से दो क्वेश्चन RPSC FIRST GRADE देता है, और ये पीजी लेवल का टॉपिक है। फर्स्ट ग्रेड के कैंडिडेट्स को इसमें गाइडेंस की पूरी पूरी रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि ये बहुत आसानी से समझ नहीं आता है। तो देखिए स्टूडेंट्स, हम लोगों ने सबसे पहले ये ब्रीफ इंट्रोडक्शन इसलिए लिया ताकि आप लोगों को एक क्राइटेरिया रहे कि हम किस तरह से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में शुरू में बेसिक ऑर्गेनिक पढ़ेंगे, और इसके बाद में हम लोग चैप्टर वाइज चलने वाले हैं। ये हमारे चैप्टर्स जो हमारे RPSC FIRST GRADE के सिलेबस में मेंशन है उनको हम देखने वाले हैं। और ये इस तरह से हमारे लगभग ऑलमोस्ट सारे चैप्टर आ गए हैं। कुछ एक आध टॉपिक इसमें रह गए हो, हो सकता है क्लिक नहीं किया हो तो वो रह गए हो तो कोई बात नहीं है, बाकी मैक्सिमम सारे टॉपिक्स जो हैं वो आप लोगों के सामने आ चुके हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के। अब आप लोगों का समय बचाते हुए मैं सीधे आज इस वीडियो के अंदर शुरुआत कर देता हूं जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि GOC के अंदर, जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर जो है हम लोग दो चैप्टर में मूव करेंगे। पहला चैप्टर जो है वो फंडामेंटल का होगा, जिसमें सारा आप लोगों को बेसिक हाइब्रिडाइजेशन जो अभी बता देता हूं, सिखा देता हूं, ओवरलैपिंग के कंसेप्ट आप लोगों को अभी सिखा देता हूं। और उसके जस्ट बाद में दूसरा जो चैप्टर आएगा GOC का, उसमें हम इलेक्ट्रॉनिक मूवमेंट्स यानी कि inductive effect, hyper conjugation, resonance, aromaticity को देखेंगे। तो ये जो मैं बोल रहा हूं ये मैंने लिखे हैं टर्म्स इंग्लिश में, लेकिन मल्टी बाइलैंग्वेज लैंग्वेज चलेगी यहां पर, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों यहां पर चलने वाली है। आप लोग कंफर्टेबल रहेंगे, don't worry, बस आप ढंग से प्रेजेंस ऑफ माइंड से मुझे सुनते चलें। तो आज सबसे पहले बात शुरुआत करते हैं हम लोग जो है जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की। कुछ क्लास नोट्स जो हैं ये पहले से ही सेव चल रहे हैं, तो एक बार मैं आप लोगों को GOC का छोटा सा इंट्रोडक्शन एक्सप्लेन करते हुए चलता हूं। बेसिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सबसे पहले फंडामेंटल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात चल रही है, फंडामेंटल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की, और इसमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को पहले डिफाइन कर देते हैं। तो स्टूडेंट्स, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को हिंदी में कहा जाता है कार्बनिक रसायन, यानी कार्बन का रसायन। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री मतलब कार्बन की केमिस्ट्री। तो हम यूं कह सकते हैं कि ये केमिस्ट्री की वो ब्रांच है जिसके अंदर हम कार्बन और उससे रिलेटेड, उससे संबंधित कंपाउंड्स यानी यौगिकों का अध्ययन करते हैं। जहां कार्बन उपस्थित है, जहां कार्बन प्रेजेंट है, वो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पार्ट होगा। अब आप ये भी जानते हो कि कार्बन जो है नेचर के अंदर कितना ज्यादा मात्रा में प्रेजेंट है, यानी कितने ज्यादा कंपाउंड्स कार्बन के नेचर में, प्रकृति में पाए जाते हैं। ये एक बहुत बड़ी ब्रांच है, बहुत बड़ी ब्रांच है, बिल्कुल सही बात है। लाखों की संख्या में ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आज के टाइम पर नेचर में एग्जिस्ट कर रहे हैं, जिन्हें खोजा जा चुका है। तो देखिए, कार्बन की केमिस्ट्री है, कार्बन और उससे रिलेटेड कंपाउंड जो है, जहां कार्बन है वो ऑर्गेनिक है। फॉर एग्जांपल जैसे कि carbon hydrogen, carbon nitrogen, carbon oxygen, carbon sulphur, carbon phosphorus, मतलब कार्बन और हाइड्रोजन अगर जुड़े हुए हैं, अटैच है, तो हम उन्हें कह देते हैं हाइड्रोकार्बन। और यदि उसमें कोई और दूसरा हेटेरो एटम अटैच हो रखा है तो वो आगे उसके डेरिवेटिव्स बन जाते हैं। ओवरऑल हम बोलें तो हाइड्रोकार्बन और उसके डेरिवेटिव्स बेसिकली ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कंसिडर किए जाते हैं। अब आप सुनो, देखो एक बड़ी बात कि हम कहते हैं कि जिस कंपाउंड में या किसी भी सब्सटेंस में, किसी भी पदार्थ में, यौगिक में यदि कार्बन है तो वो ऑर्गेनिक है। लेकिन कुछ एक्सेप्शनल केसेस देखिए आपके सामने बनाए हुए हैं। Carbon dioxide, carbon monoxide, carbonates, bicarbonates, cyanides, हाँ, खुद एलिमेंटल कार्बन खुद एलिमेंटल कार्बन, एलिमेंटल कार्बन जो आप पी ब्लॉक में पढ़ते हो, graphite, diamond, fullerene, allotropes, carbon के अपर रूप जो आप खुद पी ब्लॉक में पढ़ते हो वो पहले से इनऑर्गेनिक में है। तो पूरा ट्रू कार्बन है, प्योर कार्बन है, फिर भी इनऑर्गेनिक में पढ़ा जा रहा है। तो बात आप समझिए कि कुछ एक्सेप्शन है। अब ये एक्सेप्शन क्यों बने? क्योंकि इसमें वो प्रॉपर्टीज नहीं है जो बेसिकली हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव्स में देखी जाती है। बिल्कुल सही बात है, इसी वजह से उनको पर्टिकुलरली ऑर्गेनिक में रखा गया है। कार्बन डाइऑक्साइड इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, ध्यान रखना। Carbon oxide inorganic, carbon monoxide inorganic है। पर ऐसा सवाल को एग्जाम में नहीं बनता कि इनमें से कौन ऑर्गेनिक है कौन इनऑर्गेनिक है, ऐसा नहीं बनता है। ये तो एक बेसिक नॉलेज की बात है कि इनको हटा दें, बस ये सात आठ कंपाउंड्स को हम अलग से हटा दें तो रिमेनिंग जो कार्बन वाले कंपाउंड्स होंगे वो बेसिकली ऑर्गेनिक में जाते हैं। और ओवरऑल डेफिनेशन हाइड्रोकार्बन और उसके डेरिवेटिव। जैसे हाइड्रोकार्बन का एग्जांपल देखो, नेक्स्ट पेज पे बता रखा है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में हाइड्रोकार्बन का बता रखा है मैथेन। मैथेन पहला एक बेसिक मेंबर है हाइड्रोकार्बन का, सबसे बेसिक मेंबर है, एक कार्बन वाला मैथेन। इसे मार्श गैस भी कहते हो, दलदली क्षेत्रों में प्रेजेंट होती है, सही बात है ना। अब मैथेन एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है क्योंकि इसमें कार्बन और हाइड्रोजन है। ये ऑर्गेनिक क्यों हुआ? CO2 inorganic में चला गया, इसके आगे और मेंबर्स मिलते हैं, यानी मेन बात क्या हुई, होमोलोगस सीरीज का प्रेजेंट होना। होमोलोगस सीरीज मतलब सजातीय श्रेणी का बनना। तो ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स की विशेषता है कि जनरली इस तरह के जो कंपाउंड्स हैं उनमें होमोलोग्स बनते हैं, होमोलोगस सीरीज चलती है। जैसे ये एल्केन का मेंबर है तो एल्केन की सीरीज चलेगी, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, पूरी सीरीज चलती है ना, ढेर सारे कंपाउंड्स एल्केन सीरीज में। फिर इसी तरह एथेनॉल मैंने बनाया तो ये एल्कोहल की सीरीज का मेंबर है। एल्कोहल सीरीज का जनरल फॉर्मूला कॉमन होता है, सामान्य सूत्र, और उसमें मेथेनॉल, एथेनॉल, प्रोपेनॉल, ब्यूटेनॉल ऐसे मेंबर्स बनते हैं। They are categorize into organic molecules basically. Hydrocarbon ये हैं, उनके डेरिवेटिव्स भी हो सकते हैं, जैसे ग्लूकोज आप ले लो। अब सारी चीजें वो नहीं कि भाई होमोलोग्स, हम जानते हैं कार्बोहाइड्रेट शुगर में आता है ग्लूकोज जो है, ये हेक्सोज शुगर है, पेंटोज भी एग्जिस्ट करती है, राइबोज वगैरह, हाँ टेट्रोज भी, ट्रायोज में ग्लिसरल्डिहाइड पढ़ते हो, ये सब बायोमोलिक्यूल में है, ये ऑर्गेनिक है, ग्लूकोज ऑर्गेनिक है, कार्बन प्रेजेंट है। तो बेसिकली कुछ पॉइंट्स ऑर्गेनिक के, क्या, एक तो होमोलोगस सीरीज का प्रेजेंट होना, हाइड्रोकार्बन के डेरिवेटिव होमोलोगस सीरीज का प्रेजेंट होना। दूसरा आप क्या बताते हो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की प्रॉपर्टी में, कोवलेंट कैरेक्टर होते हैं, यानी कोवलेंट बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं इनके अंदर। और उधर इनऑर्गेनिक में जनरली आप आयोनिक बॉन्ड बताते हो, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बताते हो, तो ये कोवलेंट कैरेक्टर भी रखते हैं। इनके melting point, boiling point comparatively low होते हैं इनऑर्गेनिक से। हाँ, इस तरह की कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स में प्रेजेंट होती है। आपने RPSC first grade lecture lecturer का एग्जाम देना है, स्कूल लेक्चरशिप का आप एग्जाम फाइट करोगे, आप इलेवन ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स को पढ़ाएंगे, हंड्रेड परसेंट ये मान के चलो जब आप ऑर्गेनिक वहां शुरू करोगे आपको कार्बन के वर्सेटाइल नेचर को बताना पड़ेगा, और वो वर्सेटाइल नेचर का मतलब होता है कैटिनेशन की प्रॉपर्टी को शो करना, that means श्रृंखलन की प्रवृत्ति। इसी वजह से इतने सारे कंपाउंड बनाता है। एक कार्बन दूसरे से दूसरा, तीसरे से तीसरा, चौथे से पांचवा, ऐसे एक लॉन्ग चेन का फॉर्मेशन करना, ये कैटिनेशन प्रॉपर्टी कहलाती है। ये इकलौता एक ही मेंबर है पूरी पीरियोडिक टेबल के अंदर कार्बन, जो कैटिनेशन टाइप की प्रॉपर्टी बेस्ट शो करता है। मतलब यही एक वर्सेटाइल एलिमेंट जो सबसे ज्यादा कंपाउंड बनाता है, इसलिए इसकी सेपरेट ब्रांच है। तो I think ये एक डिटेल इंट्रोडक्शन हो गया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का कि कार्बन से रिलेटेड है, और कार्बन में भी बेसिकली हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव्स जहां होमोलॉग सीरीज चलती है मेंबर्स की। कुछ एग्जांपल जैसे एमिनो एसिड्स आप देखोगे ढेर सारे बायोमोलिक्यूल में, ये पैरासीटामोल एक बनाए रखी है, ये ऑर्गेनिक है क्योंकि इसमें देखो कार्बन सी कार्बन है, और ये पैरासीटामोल का स्ट्रक्चर है। इसी तरह से सैलिसाइलिक एसिड का स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, और ढेर सारे पूरी केमिस्ट्री में पढ़ना क्या है ऑर्गेनिक में, पूरे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स ही लेकर के चलना है हम लोगों को। तो ये फर्स्ट एक इंट्रोडक्शन आप लोगों के सामने मैंने रखा है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। अब देखिए, क्योंकि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है कार्बन की केमिस्ट्री, तो फंडामेंटल में सबसे पहले आप लोगों को कार्बन का इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा। तो ज्यादा बात नहीं करेंगे, कार्बन में क्या देखना है हमको, हमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ध्यान होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, वो ये रहा। ग्राउंड स्टेट कार्बन, अभी मैं बताता हूं क्या मतलब है इसका। सिक्स इसका एटॉमिक नंबर है, ट्वेल्व इसका एटॉमिक वेट है। एटॉमिक नंबर आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री एटॉमिक स्ट्रक्चर में सारी डिटेल ले लोगे, जहां सारे लो आ जाएंगे, Hund's law, Aufbau, Pauli exclusive principle सब आ जाएंगे, और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तक पहुंच जाओगे इनऑर्गेनिक में। वहां पर आपने ये चीज सीख ली कि भाई इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता क्या है और इसमें कैसे हम इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं। कार्बन के सिक्स एटॉमिक नंबर, जब परमाणु क्रमांक छह है, उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है one S two, two S two, two P two, जैसा कि आपके सामने मेंशन है, दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को, one S two, two S two, two P two. इस कॉन्फ़िगरेशन के लिए हम कहते हैं ये ग्राउंड स्टेट है, और ग्राउंड स्टेट का मतलब है निसेंट कार्बन, अकेला इकलौता कार्बन जब है। अब आप सोच के देखो कि नेचर में, प्रकृति में अकेला कार्बन उपस्थित नहीं है, ये किस फॉर्म में है, ये मॉलिक्यूलर फॉर्म में प्रेजेंट है, ये मॉलिक्यूलर फॉर्म में प्रेजेंट है इन जनरल, मतलब एक कार्बन दूसरे एलिमेंट से और तीसरे से अटैच होकर के मॉलिक्यूल बना चुका है। एटम फॉर्म में, एलिमेंटल फॉर्म में ये नहीं है। इनिशियल अगर मैं कहूं एटॉमिक फॉर्म में नहीं है, निसेंट कार्बन नहीं है, ये है वो ग्राउंड स्टेट। तो ये तो होती ही नहीं है। ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में आपको एक चीज मेंशन करनी है, one S two, two S two, two P two में टू जो है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर एन, टू वो आउटर शेल है, आउटर ऑर्बिट शेल, और वन इसका इनर शेल है। अब ये तो आपने पढ़ी होगी केमिस्ट्री, आप इनऑर्गेनिक में एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ते हो, ये सेंट्रल पे न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर जो है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, और इसके अराउंड, न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगाते हैं, सर्कुलर होते हैं, ये आप पढ़ते हो। तो भैया जो वन एस है वो सबसे पास होता है, टू एस उससे ऊपर, टू पी उससे हायर एनर्जी का होता है, तो टू बाहर की तरफ आउटर शेल, यही तो हुआ, ये इनर शेल हुआ। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इनमें से कौन से शेल पर न्यूक्लियस का अट्रैक्शन ज्यादा होगा, तो भैया इनर पे होगा। तो इनर वाले इलेक्ट्रॉन तो न्यूक्लियस से ज्यादा अट्रैक्टेड हो गए, आउटर वाले जो है वो कम अट्रैक्टेड है। ये आउटर इलेक्ट्रॉन जो है यही आगे मॉलिक्यूल बनाने की तरफ जो है, यानी बॉन्ड बनाने की तरफ जाएंगे। अब बारी आती है इसकी कि ये बॉन्ड क्यों बना रहे हैं, इस कार्बन को क्या आवश्यकता है मॉलिक्यूल बनाने की। तो भैया ये एक्सप्लेन करता है स्टेबिलिटी का कंसेप्ट, ऑक्टेट रूल। क्या कहते हो? अष्टक नियम। तो ऑक्टेट रूल यानी अष्टक नियम क्या कहता है? ये कहता है कि किसी भी एलिमेंट एटम के बाह्यतम कोश यानी वैलेंस शेल आउटर ऑर्बिट में यदि आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो जाए तो आठ इलेक्ट्रॉन से क्या होता है, वो fully occupied configuration, fully occupied configuration को गेन कर लेता है, that means stability को गेन कर लेता है। और ऑक्टेट रूल कहां से बना है? इनर्ट गैसेस, अक्रिय गैसों से आया है, नियॉन, क्रिप्टॉन वगैरह जो आप पढ़ते हो पी ब्लॉक में सबसे लास्ट, वहां से ऑक्टेट रूल को निकाल लिया। कहा कि वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन पूरे होंगे, स्टेबल बन जाएगा एलिमेंट जो है। और वो उस आठ इलेक्ट्रॉन यानी अष्टक यानी ऑक्टेट को पूरा करने के लिए ही क्या करता है, बॉन्ड फॉर्मेशन करता है। अब बॉन्ड फॉर्मेशन करेगा तो देखो इसके वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन है, इसको चार इलेक्ट्रॉनों की और रिक्वायरमेंट है, इसका मतलब ये चार इलेक्ट्रॉन और चाहता है, तो चार इलेक्ट्रॉन इसे चार अदर एलिमेंट दे और आठ इलेक्ट्रॉन इसके पूरे हो जाए तो स्टेबल हो जाएगा। ये मॉलिक्यूल फॉर्मेशन की तरफ जाता है, मॉलिक्यूल फॉर्मेशन की तरफ ये जाता है तो हम उस कार्बन को नाम देते हैं एक्साइटेड स्टेट। उस एक्साइटेड स्टेट में क्या करता है, आउटर जो ऑर्बिट है टू एस, आउटर जो ऑर्बिटल है टू एस, उसका एक इलेक्ट्रॉन टू पी में भेज देता है। टू पी में भेजने का मकसद क्या रहा, एक इक्वल, इक्वल कॉन्फ़िगरेशन आ जाए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स चार दिखाई देंगे और एक सिमेट्रिक कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगा, तो अब चार इलेक्ट्रॉन जो चार एलिमेंट दूसरे लेके आएंगे वो इक्वली इसमें डाल देंगे और टोटल आठ इलेक्ट्रॉन यानी इसका ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। तो एक्साइटेड स्टेट में ये इस तरह से होता है, two S one two P three, inner पर कोई इफेक्ट नहीं, आउटर में ये एक्साइटेशन हुआ और ये एक सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन हो गया इलेक्ट्रॉन का। ठीक है, अब देखो एक तो क्या तरीका होता था कि अपन बिना हाइब्रिडाइजेशन के चलें और सीधे हाइड्रोजन्स को यहां पर मेंशन कर दें और बता दें कि भाई सी एच फोर बन गया और आठ इलेक्ट्रॉन पूरे हो गए मैथेन के केस में। लेकिन हम जानते हैं कि इसके बाद पॉलिंग नाम के केमिस्ट ने हाइब्रिडाइजेशन कंसेप्ट दे दिया था।
और अगर, अगर हम बिना हाइब्रिड ऑर्बिटल के चलेंगे तो ये हमारी बहुत बड़ी गलती होगी, क्योंकि हमें बाद में वापस हाइब्रिड ऑर्बिटल ही लेने पड़ेंगे। यानी कार्बन को हम अनहाइब्रिड एस और तीन पी नहीं गिनेंगे, अब हम इसको हाइब्रिडाइजेशन के साथ काउंट करेंगे। तो देखो क्या कंसेप्ट है। कंसेप्ट जो ये था, कंसेप्ट जो था वो ये था कि आउटर शेल के ऑलमोस्ट सिमिलर एनर्जी के जो ऑर्बिटल्स होते हैं कार्बन के, एक ये एस और ये तीन, ये आपस में करते हैं ऊर्जाओं का पुनर्वितरण, रिडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी, हाँ, और बना लेते हैं उतनी ही संख्या में नए हाइब्रिड ऑर्बिटल। तो देखो इन जनरल आप लोग पढ़ोगे तीन तरह के हाइब्रिडाइजेशन कार्बन में, एक sp3, एक sp2 और एक sp। और ये जो सारी केमिस्ट्री चल रही है कार्बन की, ये बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए चल रही है, ताकि इसका ऑक्टेट पूरा हो जाए और ये स्टेबिलिटी को गेन कर ले। तो कंसेप्ट दिया पॉलिंग ने कि भैया आउटर शेल के ऑर्बिटल एनर्जी का रिडिस्ट्रीब्यूशन करते हैं और नए हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाते हैं। जितने ऑर्बिटल रिडिस्ट्रीब्यूशन करेंगे एनर्जी का, उतनी ही संख्या में नए ऑर्बिटल बनेंगे। विशेषता क्या होती है, हाइब्रिड जो ऑर्बिटल बन के आते हैं ये ज्यादा डायरेक्शनल कैरेक्टर रखते हैं, दिशात्मक गुण इनका ज्यादा, पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाकर के ओवरलैपिंग करके स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाते हैं और, और ज्यादा स्टेबिलिटी गेन कर लेता है मॉलिक्यूल। तो I think आप लोगों को बेसिक कंसेप्ट समझ में आ रहा होगा कि क्यों आगे यह हाइब्रिडाइजेशन की बात की गई है। हाँ, बॉन्ड फॉर्मेशन, ऑक्टेट पूरा करना है, स्टेबिलिटी गेन करनी है, सारा काम आप पहले से ही देखते चल रहे हो। तो पहला हाइब्रिडाइजेशन लेते हैं कार्बन का sp3। देखिए एलिमेंटल कार्बन आगे मॉलिक्यूल बनाने की तरफ जा रहा है, एक्साइटेड स्टेट में आ चुका है, ये कॉन्फ़िगरेशन चल रहा है। sp3 अगर हाइब्रिडाइजेशन होगा कार्बन का तो उसमें क्या करेगा कार्बन, उसके आउटर जो शेल है उसका एक एस और तीन पी, सारे के सारे आउटर वाले, ये चारों आपस में एनर्जी का रिडिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। जब चार करेंगे तो चार नए sp3 hybrid orbital बनेंगे। जितने करते हैं संख्या में उतने ही नए बनते हैं, चार नए sp3 बनेंगे। बिल्कुल सही बात है। ये भले ही अलग-अलग एनर्जी के, इनका साइज और शेप जो है वो अलग-अलग हो सकती है। साइज तो मैं नहीं कहूंगा, शेप देख रहे हो आप अलग है, ये स्पेरिकल है, ये डंबल है, है ना, क्योंकि साइज तो, क्योंकि ये टू में है ना, तो साइज तो ऑलमोस्ट लगभग बराबर हम बताएंगे, लेकिन शेप अलग है और एनर्जी इनकी अलग-अलग चल रही है। ये कम एनर्जी का है, ज्यादा एनर्जी का है, तो आपस में रिडिस्ट्रीब्यूशन होने के बाद सारी चीजें बिल्कुल सेम आ जाती है हाइब्रिडाइजेशन में। हाइब्रिडाइजेशन को आप पूरा ढंग से इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री वीएसईपीआर थ्योरी में पूरा पढ़ोगे वैसे तो, पर कार्बन के हाइब्रिडाइजेशन तो ऑर्गेनिक में ही लेके चलोगे ना स्टूडेंट्स। तो भैया ये देखना, चार नए sp3 hybrid orbital बनते हैं। अब वो चार जो नए बनते हैं वो स्पेस में, क्योंकि मैंने कहा था आप लोगों से कि हाइब्रिड ऑर्बिटल ज्यादा डायरेक्शनल कैरेक्टर शो करते हैं अनहाइब्रिड से, तो पर्टिकुलर डायरेक्शन में स्पेस में अरेंज होते हैं। sp3 orbital tetrahedron manner में अरेंज होते हैं, जो ये रहा आपके सामने बनाया हुआ। सेंटर पे कार्बन है, सेंटर पे कार्बन है और ये चार sp3 हैं। अब इसको थोड़ा सा थ्री डी स्ट्रक्चर होता है ये, जब भी तो स्टीरियो केमिस्ट्री हम बात करते हैं कार्बन में।
तो दो ऑर्बिटल, आप इसको ऐसे इमेजिन कर सकते हो, सेंटर पे कार्बन है, एक ऑर्बिटल स्पेस में ऊपर गया, एक राइट साइड उधर गया, और एक आगे की तरफ आया और एक पीछे की तरफ गया, यानी एक अबव द प्लेन, एक away the plane, in the plane की तरफ। तो इस तरह से चार स्पेस में अरेंज हो जाते हैं। बाकी पूरा इमेजिनेशन आप लोगों को आइसोमेरिज्म स्टीरियो केमिस्ट्री में करवाएंगे, थ्री डी स्ट्रक्चर कार्बन की स्पेस में अरेंज हो गया टेट्राहेड्रल मैनर में, और अब पर्टिकुलर उसी डायरेक्शन से नेक्स्ट एलिमेंट्स जो इसका ऑक्टेट पूरा करेंगे, यानी इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर करेंगे, जो इलेक्ट्रॉन देने का काम करेंगे, वो पर्टिकुलर टेट्राहेड्रल मैनर में इससे आकर के जुड़ते हैं। जैसे कि मैथेन की स्ट्रक्चर एक स्टैंडर्ड ले लिया मैंने, और मैथेन की स्ट्रक्चर में आप देखो चार हाइड्रोजन टेट्राहेड्रल मैनर में इससे अप्रोच कर रहे हैं, और एक हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन देता है, उसके पास एक इलेक्ट्रॉन होता है, चार हाइड्रोजन ने चार इलेक्ट्रॉन दे दिए, एक एक इलेक्ट्रॉन पहले से था, ऑक्टेट हो गया पूरा। और स्टूडेंट ये ध्यान रखना, जो एक एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन ने दिया, जिस साइड से वो आकर के जुड़ा वहां बन जाता है एक लिंकेज, और उस लिंकेज को हम बॉन्ड बोलते हैं। बॉन्ड, बंद, हिंदी में क्या बोलते हैं? बंद। तो ये एक बॉन्ड बन गया, एक बॉन्ड ये बन गया, एक ये बन गया, एक ये बन गया। That is called linkage in between two atom. Is it clear? Now देखिए ये सी एच फोर का एक स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है टेट्राहेड्रल मैनर में, और इसको मैंने बॉन्ड से इस तरह से दिखा रखा है बगल में, और इसको कहते हैं हम tetrahedral carbon, sp3 hybrid carbon, जो चार बॉन्ड बना रहा है, चारों के चारों सिग्मा बॉन्ड है। अब ये बॉन्ड अभी थोड़ी देर में आने वाला है, सिग्मा और pi. Bond angle in between two bonds in the sp3 hybridization will be 109.5 degree, यानी कि दो बॉन्ड्स के बीच में बॉन्ड एंगल 109 डिग्री, 9.5 डिग्री लगभग जो है ये बताया जाता है। sp3 tetrahedral इसकी ज्योमेट्री, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर, हाँ, और 109.5 डिग्री का। इससे बात सुनो, ये तो कार्बन का sp3 है। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप sp3 पढ़ोगे तो दूसरे एलिमेंट्स के भी पढ़ोगे, नाइट्रोजन के, ऑक्सीजन के, वहां लोन पेयर आ जाएंगे। तो सुनो, जहां भी sp3 hybridization बोला जाए तो ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल को टिक करना, लेकिन अगर एग्जामिनर पूछ ले स्ट्रक्चर या शेप, तो भैया वहां वीएसईपीआर कहता है लोन पेयर को कभी भी स्ट्रक्चर में या शेप में कंसीडर नहीं करते, केवल बॉन्ड्स के हिसाब से शेप बताई जाती है, तो वहां पर फिर वो बदल जाती है। तो देख लेना, वैसे इन जनरल स्ट्रक्चर या शेप के रूप में सवाल पूछता है, ज्योमेट्री नहीं। ज्योमेट्री वो कार्बन में पूछता है जो क्वेश्चन है। अभी तक जो है केवल बेसिक पोर्शन चल रहा है, बेसिक ऑर्गेनिक डेवलप कर रहे हैं। एक बार ये डेवलप हो गई, फिर देखते चलना आप धड़ाधड़ आरपीएससी से संबंधित जितने भी क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी टॉपिक है वो आते चलेंगे। sp3 का इंट्रोडक्शन हो गया है, CH4 example. अब आओ आप sp2 यानी कि ट्राइगोनल प्लेनर हाइब्रिडाइजेशन पे, दूसरे टाइप का। यहां पर आपने कंसेप्ट देखा कि 1s और 3p redistribution कर रहे हैं तो चार नए sp3। कुछ ऐसे भी कार्बन से नेचर में जहां पे एक s और दो p एक पी रह जाएगा, तीन पी होते हैं ना, P X P Y P Z, तो दो पी काम आ जाते हैं, पी एक्स और पी वाई, और एक एस। जब तीन ऑर्बिटल रिडिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, थ्री न्यू sp2 बन के आए और एक भी ऑर्बिटल रह जाएगा, अनहाइब्रिड कहलाएगा। तो एग्जैक्टली आप समझ गए होंगे कि ये जो हाइब्रिडाइजेशन है ये पाई बॉन्ड रखने वाले, डबल बॉन्ड रखने वाले कार्बन की यहां पर बात की जा रही है, क्योंकि वो जो पी ऑर्बिटल है वो पाई बॉन्ड फॉर्मेशन करता है। आप जानते भी हो इस बारे में। चलिए खैर मैं नेक्स्ट आता हूं। देखो इसमें आपको एक्सप्लेन करता हूं कि कैसे sp2 hybrid carbon देखा जाता है। sp2 जो है, तीन sp2 बनेंगे, वो स्पेस में, स्पेस में मैक्सिमम डिस्टेंस के साथ ट्राइगोनल प्लेनर में अरेंज हो जाएंगे। तो ये जो मैंने बोला मैक्सिमम डिस्टेंस, इसको आप sp3 पे भी अप्लाई कर सकते थे। कैसे कर सकते थे कि टेट्राहेड्रल में ही क्यों गया? तो भैया ये जो चार ऑर्बिटल है ना, ये मैक्सिमम डिस्टेंस के साथ, मतलब आप देखो नेचुरली कुदरती ही ये टेट्राहेड्रल, इसके अलावा और कोई ज्योमेट्री नहीं हो सकती जिसमें इतनी डिस्टेंस मैक्सिमम चले। इलेक्ट्रॉन्स की डिस्टेंस मैक्सिमम होगी, रिपल्शन कम होगा, स्टेबिलिटी मैक्सिमम हो जाएगी। सारा काम, सारा गेम स्टेबिलिटी को गेन करने का ही हो रहा है भैया। sp2 में वो ट्रायगोनल प्लेनर, अब ट्रायगोनल प्लेनर को कैसे इमेजिन करोगे? सेंट्रल पे कार्बन ले लो, एक ऑर्बिटल जो है स्पेस में इस साइड पे, एक लेफ्ट, सॉरी एक अबव, एक बिलो the plane और एक इन the plane, ये ऑन the plane. तो एक बॉन्ड इस तरफ, एक इधर और एक पीछे की तरफ, जस्ट लाइक that. तो वो स्पेस में ऐसे बनाया हुआ है। तीन इलेक्ट्रॉन इसमें, एक अनहाइब्रिड पी ऑर्बिटल जो परपेंडिकुलर, तो ध्यान रखना जो तीन ऑर्बिटल है कार्बन सेंट्रल पर है वो प्लेन ये है, तीन ऑर्बिटल जो है वो इस प्लेन में है और एक unhybrid p orbital perpendicular to the plane चलेगा। ये परपेंडिकुलर टू the plane जो अनहाइब्रिड है ये दूसरे अनहाइब्रिड पी ऑर्बिटल के साथ पाई बॉन्ड बनाने के काम करेगा। तो sp2 hybridisation में एग्जैक्टली तीन सिग्मा बॉन्ड बनेंगे क्योंकि तीन हाइब्रिड है और एक पाई बॉन्ड बन के आएगा। कॉन्क्लूजन देखो, जब चार sp3 थे तो चारों के चारों सिग्मा बॉन्ड थे, और जब sp2 आया तो तीन बनेंगे, वो तीन सिग्मा बॉन्ड बनाएगा और एक पाई बनने वाला है। इसका एग्जांपल इथीन मॉलिक्यूल ले लिया। इथीन मॉलिक्यूल के अंदर आप देखो पर्टिकुलर एक कार्बन को फोकस करो, एक दो और तीन सिग्मा, इसके लिए भी एक दो और तीन सिग्मा, और दोनों कार्बन के लिए एक पाई बॉन्ड बन के आ रहा है। ऐसे कार्बन को हम कहते हैं sp2 hybrid, हाँ, ट्राइगोनल प्लेनर कार्बन, जहां पर बॉन्ड एंगल दो बॉन्ड के बीच में कितना रहता है, 120 डिग्री का चलता है, 120 डिग्री का। मतलब sp3 की तुलना में यहां बॉन्ड एंगल और बढ़ गया, हाँ और बढ़ गया, बिल्कुल सही बात है, स्पेस बढ़ गया तो डिस्टेंस जो है मैक्सिमम रिपल्शन, जो रिपल्शन चल रहा था वो कम होगा, स्टेबिलिटी ज्यादा होगी इनके बीच में। लेकिन देखो अभी स्टेबिलिटी की बात मत करो, पहले एक बार आप इसकी जो एक बेसिक ओवरलैपिंग वाला कंसेप्ट है वो देख लो। इथीन के अंदर, इथीन मॉलिक्यूल के अंदर दो पी ऑर्बिटल्स, अनहाइब्रिड करते हैं इस तरह की ओवरलैपिंग। अभी थोड़ी देर में ओवरलैपिंग आएगा आप लोगों के सामने, तब और बेटर आप लोगों को ये समझ में आ जाएगा। तो I think आप लोगों को ये समझ आ गया होगा sp2 carbon जो है sp2 hybridisation में क्या होता है, किस तरह से वो स्पेस में अरेंज होता है, कैसे वो पाई बॉन्ड बनाता है। ये दोनों कार्बन जो है वो sp2 है, ये sp2 का इंट्रोडक्शन हो गया। अब sp2 अकेला कार्बन ही नहीं होता नेचर के अंदर, अदर एलिमेंट्स भी शो करते हैं, नाइट्रोजन भी शो करता है, ऑक्सीजन भी शो करता है, अदर एलिमेंट्स भी sp2 hybridisation show करते हैं, जिसे डिटेल में आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में और बेटर देख लेंगे। बट एक बात ध्यान रखना, जहां पाई बॉन्ड बनने की टेंडेंसी आती है वहां पर sp2 generally देखा जाएगा, और इसके अलावा रेजोनेंस या कॉन्जुगेशन प्रेजेंट हो तो वहां sp2 देखा जाता है। बट ये अभी जब आप रेजोनेंस कॉन्जुगेशन पढ़ोगे तब आपको और ज्यादा समझ में आएगा। मैं नेक्स्ट आता हूं, देखिए sp रहता है इसमें, एक sp carbon की अगर हम बात करें तो sp में मुझे अलग से समझाने की कोई जरूरत नहीं है। sp में क्या होगा, आउटर शेल का एक s और एक p, एक s और एक p energy का रिडिस्ट्रीब्यूशन कर जाएंगे। तो बच कितने गए रिमेनिंग जो काम में नहीं आए आउटर शेल के, दो पी रह गए, दोनों पी परपेंडिकुलर, दो पाई बॉन्ड बनाएंगे। तो कहने का मतलब समरी ये है कि ऐसा कार्बन जो दो पाई बॉन्ड रखता है और दो सिग्मा रखता है वो sp hybrid होगा। तो ये समरी आप लोगों के सामने बोर्ड पे दिखाई देगी आप लोगों को स्क्रीन पे। ऐसा कार्बन जो चार सिग्मा बॉन्ड बनाता है वो sp3 होता है, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होती है, 109.5 डिग्री का बॉन्ड एंगल होता है। ऐसा कार्बन जो sp2 होता है, ध्यान रखना ट्राइगोनल प्लेनर उसे कहते हैं, जिसमें ऐसा कार्बन जिसके पास तीन सिग्मा बॉन्ड और एक पाई बॉन्ड होता है, एक पाई बॉन्ड बनाने वाला यानी डबल बॉन्ड रखने वाला कार्बन यानी एल्कीन। अब एल्कीन ही क्यों, कार्बोनाइल वाला भी ले लो ना, carbon double bond oxygen, aldehyde ketone वाला कार्बन, वो भी sp2 होता है। जहां एक पाई बॉन्ड और तीन सिग्मा आ जाए, ये कंसेप्ट लेके चलो, वो sp2 कहलाता है। ठीक, फिर उसके बाद बात आती है sp की, तो देखो दो पाई और दो सिग्मा। ऐसे ही क्यूमुलेटिव इस तरह का कार्बन जिसमें दो पाई, देखो ना इसके दोनों तरफ दो पाई हैं, तो कंसेप्ट जो आपको क्लियर है कि दो पाई और दो सिग्मा, तो वो sp होगा, ये ध्यान रखना। लेकिन इसका एक एक्सेप्शनल केस अभी आपके सामने आएगा। देखो पहले तो एक बेंजीन को देखो आप, बेंजीन में सारे कार्बन्स एक एक पाई बॉन्ड रख रहे हैं और तीन सिग्मा चल रहे हैं। All carbon atom in benzene are sp2 hybridised और सबके पास एक एक अनहाइब्रिड पी ऑर्बिटल रहता है परपेंडिकुलर, जिसमें आप डीलोकलाइजेशन यानी एरोमेटिसिटी आगे देखते हो। पर ये इस वक्त सवाल क्या था कि बेंजीन के सभी कार्बन sp2 hybrid होते हैं, नो डाउट। लेकिन जो एक्सेप्शनल केस है वो केस है बेंजाइन का, यहां पर मेंशन नहीं है, ये देखो मैं कर देता हूं मेंशन इसको, यहां पर ये मेंशन नहीं है, मैं कर देता हूं, ये बेंजाइन को मैंने मेंशन कर दिया। देखिए स्टूडेंट्स, ये बेंजाइन, ये एक्सेप्शनल केस है, इसके दोनों कार्बन हम सोचते हैं sp होंगे, लेकिन sp2 बताए जाते हैं, ट्रिपली बॉन्डेड जो कार्बन है। अब आप सोचो समरी क्या कह रही थी, समरी ये कह रही कि ये sp होता है, लेकिन देख लो समरी का अपवाद निकल गया। ध्यान रखना, बेंजाइन का केस एग्जाम में पूछा जाता है। ऐसा क्यों हुआ? ये बेंजाइन रिएक्शन इंटरमीडिएट जब आएगा पूरी डिटेल में डिस्कशन होगा इसका कि ऐसा क्यों हुआ, इसका कारण क्या रहा, ये sp क्यों नहीं हुआ, sp2 क्यों हो गया, ये जो कार्बन था, है ना, देख लो sp2 हो गया। इसका मतलब ये हो गया कि एक पाई बॉन्ड कौन बना रहा है, sp2 orbital बना रहे हैं। अब वो केमिस्ट्री थोड़ी बहुत जो है बेंजाइन चलेगा जब डिटेल में ढंग से करेंगे, पूरी ऑर्गेनिक ही लेके चलनी हम लोगों को, don't worry. तो ये तो चर्चा हो गई है आप लोगों से एक्सेप्शनल केस की, ये चर्चा हो गई है आप लोगों से हाइब्रिडाइजेशन की। ये तो मैंने शुरू में ही आप लोगों से चर्चा कर ली, वरना पहले मुझे आप लोगों को बॉन्ड बताना चाहिए। तो कोई बात नहीं, मैंने आप लोगों को कार्बन बता दिया, टेट्राहेड्रल, ट्राइगोनल, प्लेनर और लीनियर, क्योंकि ये जो sp वाला कार्बन होता है इसकी जो ज्योमेट्री होती है वो होती है लीनियर और बॉन्ड एंगल होता है 180 डिग्री का। ये सब जानते हैं, यूनिवर्सल ट्रुथ है, ये सब जानते हैं, इसको अलग से बताने की मुझे जरूरत थी भी नहीं। लेकिन अब बारी आती है इसके बाद कि आपने देखा कि कार्बन जो है वो ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए दूसरे एलिमेंट से इलेक्ट्रॉन ले रहा है, और जब इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो बॉन्ड बन रहा है। तो इसका मतलब ये है कि मॉलिक्यूल जो फॉर्मेशन होता है वहां पर बॉन्ड्स बनते हैं, बेसिकली आपस में एटम लिंक होते हैं। तो वो बॉन्ड की चर्चा करें पहले, तो बॉन्ड की चर्चा सबसे पहले हम लोग करते हैं, और बॉन्ड की चर्चा में मैं आप लोगों के सामने शुरू करता हूं केमिकल बॉन्ड को। तो देखो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री नहीं, पूरी केमिस्ट्री के अंदर अगर हम बात करें तो ये जनरल टाइप्स के बॉन्ड देखे जाते हैं। कौन कौन से? आयोनिक, कोवेलेंट, कोऑर्डिनेट, मेटालिक और वीक वांडरवाल फोर्सेस। ये जनरल पांच तरह के बॉन्ड्स आप देखते हो, और इनका पूरा डिटेल डिस्कशन आप अच्छी तरह से जानते हो। Chemical bonding chapter inorganic chemistry में ढंग से किया जाता है। केमिकल बॉन्डिंग में और है ही क्या, केमिस्ट्री की बॉन्डिंग ही तो बताई जाती है, मुझे बताओ। तो मैं इसके बारे में ज्यादा डिटेल बात नहीं करूंगा, हाँ मैं इन सारे बॉन्ड्स के बारे में चर्चा नहीं करूंगा यहां पर, क्योंकि ये तो आप इनऑर्गेनिक में ढंग से पढ़ोगे ही उनसे, इनऑर्गेनिक वाले फैकल्टी से। बट मैं जो बात कर रहा हूं इस प्लेटफॉर्म से, इस प्लेटफॉर्म पर आप लोगों से, वो बात करूंगा ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स में प्रेजेंट होने वाले बॉन्ड की। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखना, सभी कार्बनिक यौगिकों में, सभी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स में कोवेलेंट बॉन्ड, हिंदी में बोलते हैं सह संयोजक बंध, प्रेजेंट होता है, कोवेलेंट बॉन्ड। और सह संयोजक हिंदी में जो है वो सह संयोजक का मतलब है साझे से बनने वाला बॉन्ड।
तो एक बार थोड़ा सा मैं आपको बताऊं कि आयोनिक जो है वो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स में, सॉलिड्स में मिलता है, इसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, जबकि कोवलेंट में इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग पाई जाती है। क्या बोला मैंने? यहां होता है इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर, जबकि यहां होता है, यहां होती है इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग। ट्रांसफर का मतलब, ट्रांसफर में क्या होता है, दो एलिमेंट जो होते हैं, एक मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, एक लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव। पावरफुल वाला खींच लेता है, ट्रांसफर हो जाता है, वो इसमें देखा जाता है। जबकि ऑर्गेनिक में जो आप एलिमेंट्स लोगे non metal, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur, halogen, इनकी विद्युत ऋणताओं में, इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी में ज्यादा अंतर नहीं होता, डिफरेंस नहीं होता। इस वजह से ये खींच नहीं सकते, ट्रांसफर नहीं करवा सकते। ये क्या करते हैं, ये साझा करते हैं, शेयरिंग करते हैं। एक ही स्टेटमेंट, क्या? ऑल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, ऑल तो छोड़ो, आप तो यूं कह दो कि organic molecules are held together by the covalent bond, सहसंयोजक बंध के द्वारा ये आपस में जुड़े होते हैं। तो मुझे क्या आप लोगों से डिस्कस करना है, कोवलेंट की नॉलेज बतानी है मुझे, तो आगे और चीजें फिर उसमें देखते चलोगे, आगे आएगा जब। हाँ, तो कोवलेंट बॉन्ड के बारे में चर्चा देखिए आप, कोवलेंट बॉन्ड के बारे में आप लोगों से जो है वो चर्चा शुरू करते हैं। कोवलेंट बॉन्ड स्टूडेंट्स, ये शेयरिंग से बनने वाला बॉन्ड है, साझे से। तो क्या होता है, एक एलिमेंट या एटम एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, दूसरा एलिमेंट या दूसरा एटम दूसरा इलेक्ट्रॉन भेजेगा। जैसे कि कार्बन हाइड्रोजन के बीच मैथेन में आपने देखा था, एक कार्बन एक हाइड्रोजन, वही कार्बन दूसरा हाइड्रोजन, वही कार्बन तीसरा हाइड्रोजन, वही कार्बन चौथा हाइड्रोजन। तो शेयरिंग हो रही है आपस में, साझा हो रहा है। कार्बन का ऑक्टेट पूरा हो गया, हाँ, और हाइड्रोजन तो अष्टक पूरा कर ही नहीं सकता, हाइड्रोजन में तो मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, तो हाइड्रोजन में दो इलेक्ट्रॉन आना मतलब हाइड्रोजन भी स्टेबल हो गया। सी एच फोर के एग्जाम्पल से आप लोगों को बता रहा हूं। तो शेयरिंग चलती है और कोवैलेंट बॉन्ड बनता है, जिसे एक लाइन से रिप्रेजेंट हम करते हैं, एक लाइन से दिखाते हैं, जिसका मतलब होता है दो बॉन्ड शेयर होके बनना। ये क्लियर है सबको? अब क्योंकि कोवलेंट बॉन्ड की अगर हम बात कर रहे हैं, देखो एक बार आप देखो, कोवलेंट बॉन्ड की हम बात कर रहे हैं तो यहां पर एक छोटा सा टॉपिक क्या आता है, कोवैलेंसी। कोवैलेंसी को हम कहते हैं सहसंयोजकता। यहां से कई बार एग्जामिनर सवाल बना लेता है। तो कोवैलेंसी का एक बेसिक टर्म में मीनिंग बता देता हूं कि कितने electron valence shell outer shell के बाह्यतम कोश के कितने इलेक्ट्रॉन शेयरिंग में भाग ले रहे हैं, यानी बॉन्ड बनाने में काम आ रहे हैं, उसे कहते हैं कोवैलेंसी। अब आप ये भी जानते हो कि बॉन्ड बनाने का काम हो रहा है ऑक्टेट पूरा करने के लिए, तो कार्बन के बाह्यतम कोश के चार इलेक्ट्रॉन काम आ रहे थे, चार हाइड्रोजन दे रहा था, आठ इलेक्ट्रॉन पूरे हो रहे थे, तो चार इलेक्ट्रॉन काम आए, चार बॉन्ड बने। हमने कह दिया कार्बन की कोवैलेंसी कितनी होती है, चार होती है।
चार वैलेंसी कोवैलेंसी। कार्बन पांच कोवैलेंसी कभी शो नहीं कर पाता, ये ध्यान रखना। पेंटावैलेंट कार्बन आपने नहीं पढ़ा होगा, टेट्रावेलेंट ही आप पढ़ते हो। ये और बात है कि ट्राइवेलेंट भी आप पढ़ लेते हो, लेकिन मेनली चार वैलेंसी। क्लियर है ये? नेचुरल वैलेंसी जो है वो चार है, नाइट्रोजन के केस में नहीं है। नाइट्रोजन के केस में दो जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो लोन पेयर की तरह से हो जाते हैं, इसलिए तीन ही इलेक्ट्रॉन शेयर हो पाते हैं। स्टूडेंट्स तीन कोवैलेंसी, ऑक्सीजन की दो। तो ये आउटर शेल पे जाओगे ना एक एक एलिमेंट के, आपको पता चल जाएगा कि कितने इलेक्ट्रॉन शेयरिंग में भाग लेने वाले हैं, आपको पता चल जाएगा। हाँ, हेलोजन की नॉर्मल ऑर्गेनिक में एक वैलेंसी बताते हो, बोरोन की तीन बताते हो, हाइड्रोजन की एक बताते हो, सिलिकॉन कार्बन के ग्रुप में आता है चार बताते हो, और वेरिएबल वैलेंसी में आप ले लेते हो सल्फर और फास्फोरस। ये चेंजिंग वैलेंसी शो करते हैं। फास्फोरस तीन वैलेंसी भी शो करता है, पांच भी करता है, सल्फर दो चार छह करता है। ये कोवैलेंसी कोवेलेंट बॉन्ड में चलती है। Students covalent bond organic molecule में प्रेजेंट होता है। इसके दो टाइप्स आप देखते हो, एक सिग्मा और एक पाई। एक सिग्मा एक पाई, दो तरह के कोवेलेंट बॉन्ड पढ़ोगे, एक सिग्मा एक पाई। इन दोनों को समझने के लिए आप लोगों को सबसे पहले ओवरलैपिंग यानी अतिव्यापन कंसेप्ट को समझना पड़ेगा। तो देखो मेरी बात सुनो, पूरा फोकस मैं जो बोल रहा हूं उसको सुनने पर ध्यान देना पूरी तरह से। ओवरलैपिंग अतिव्यापन है क्या भैया? इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है ऑक्टेट पूरा करने के लिए, और इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है ऑर्बिटल के अंदर, चाहे वो हाइब्रिड हो चाहे वो अनहाइब्रिड हो, आपने देखा है। तो ओवरऑल जो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं, साझित हो रहे हैं, वो ऑर्बिटल में प्रेजेंट है। इसका मतलब ऑर्बिटल भी तो आपस में इंटरमिक्स हो रहे हैं। जो इलेक्ट्रॉन साझित होंगे वो ऑर्बिटल ही तो लेके आएंगे। ऑर्बिटल का आपस में इंटरमिक्स होना ही क्या कहलाता है? ओवरलैपिंग कहलाता है। पूरा कनेक्शन है, पूरा कनेक्शन चल रहा है पूरा। हाँ, कनेक्शन कैसे? ऑर्बिटल की इंटरमिक्सिंग होगी, इलेक्ट्रॉन साझित होंगे, शेयर्ड होंगे, बॉन्ड बन जाएगा। अब ओवरलैपिंग chemistry organic में जनरली दो तरह की देखी जाती है, एक समअक्षीय एक समपार्श्वीय। ये मैंने जो नाम लिख रखे हैं यहां पर, ये नाम जो है ये बेसिकली इंग्लिश में लिख दिए हैं, हिंदी वाले इसको हिंदी में देख सकते हैं। समअक्षीय और समपार्श्वीय, साइडवे, समपार्श्वीय, सही है। चलता है, छोटी बात मात्रा बड़ी मात्रा चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, चलेगी बहुत। हो गया ना। दो तरह की ओवरलैपिंग, नाम से ही पता चल रहा है। कोएक्सियल मतलब एक एक्सिस में आकर के ओवरलैप होना, एक पर्टिकुलर एक्सिस, चाहे आप वो ये एक्सिस ले लो, पर्टिकुलर डायरेक्शन एक पर्टिकुलर एक्सिस में, दो ऑर्बिटल मान लो दो एस हैं स्पेरिकल गोलाकार एक्सिस में, दो पी है एक एक्सिस में आके, तो ये कहलाती है स्ट्रॉन्ग ओवरलैपिंग, पर्टिकुलर एक एक्सिस में आकर के ओवरलैप होना। और आप सभी जानते हो कि स्ट्रॉन्ग ओवरलैपिंग जो है वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड का फॉर्मेशन करती है, and that is sigma bond. Sigma bond का फॉर्मेशन मतलब सिग्मा बॉन्ड जो बन के आएगा वो स्ट्रॉन्ग ओवरलैपिंग कोएक्सियल से आएगा। और ये भी आप यूनिवर्सल ट्रुथ जानते हो कि पहले सिग्मा ही बनेगा, एक्सेप्शन की अलग बात है, दो चार पांच परसेंट एक्सेप्शनल केस की बात हम नहीं करते हैं, हम 95% 90% जो रेगुलर नेचुरल केसेज हम उनकी बात करते हैं। क्या कहते हैं हम? हम कहते हैं पहला बॉन्ड सिग्मा ही बनेगा ताकि बॉन्ड मॉलिक्यूल स्टेबल हो भैया, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा जब स्टेबल होगा वो लो पोटेंशियल एनर्जी की तरफ जाएगा। तो हम कहते हैं strong overlapping strong sigma bond coaxial से बनता है। इसका दूसरा जो पार्ट है समपार्श्वीय, ये वीक ओवरलैपिंग से साइड से बनेगा, यानी दूर से, जैसे पी ऑर्बिटल होते हैं डंबल शेप, डंबल शेप, तो डंबल शेप में एक तो पी ऑर्बिटल ऐसे ओवरलैप हो जाए एक्सियल, और एक ये साइड से दूर से ही ओवरलैप हो, ये ओवरलैप ऐसे नहीं, ये दूर से ही, तो ये ओवरलैपिंग तो एग्जैक्टली ओवरलैपिंग हुई कहां, ये तो साइड से एक तरह से बस एक दूसरे से भाई हाँ ठीक है, एक ऑक्टेट कंप्लीट करने का काम हो रहा है, जिसे हम कहते हैं वीक ओवरलैपिंग, दूर से बांधना एक तरह से। अगर देशी भाषा में बात करें नॉर्मल लैंग्वेज में तो वो ये है कोलेटरल, इसे कहते हैं ओवरलैपिंग, साइड वे ओवरलैपिंग। क्या बनाती है? पाई बॉन्ड, यानी वीक बॉन्ड बनाती है, क्योंकि ये वीक ओवरलैपिंग है। तो हमें यह भी पता चल गया सिग्मा बॉन्ड होता है स्ट्रॉन्ग, पाई होता है वीक। ये ध्यान रखना, पहले पाई बॉन्ड ही टूटता है, उसके बाद सिग्मा ब्रेक होगा। और पाई को तोड़ने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट कम होगी, सिग्मा को तोड़ने में ज्यादा रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है। कंसेप्ट आप समझ के चल रहे हो, I think आप लोगों को ओवरलैपिंग का कंसेप्ट समझ आ गया, सिग्मा और पाई बॉन्ड कब बनेंगे समझ आ गया। समरी क्या है? समरी ये है कि कोएक्सियल ओवरलैपिंग सभी तरह के ऑर्बिटल से देते हैं, हाइब्रिड भी, संकरित कक्षक, और अनहाइब्रिड यानी असंकरित कक्षक भी देते हैं। हाइब्रिड में sp3, sp2, sp hybrid कोई सा भी ले लो, और अनहाइब्रिड में पी और एस, कार्बन में तो यही चलेंगे, पी और एस ये देते हैं। लेकिन कोलेटरल ओवरलैपिंग हाइब्रिड ऑर्बिटल नहीं देते, एस ऑर्बिटल भी नहीं दे सकता भैया, स्फेरिकल इमेजिन करके देखना, नहीं दे सकता साइड भी ओवरलैप। केवल और केवल परपेंडिकुलर पी ऑर्बिटल्स अनहाइब्रिड ही इस ओवरलैपिंग को दे पाते हैं। और जब आप कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री पढ़ते हो, मेटल कार्बोनाइल्स पढ़ते हो, जब आप डी ब्लॉक एलिमेंट्स देखते हो, वहां डी ऑर्बिटल्स आते हैं, वो भी बैक बॉन्डिंग में आप शेयर करते हो, D pi P pi bonding, जिसे भी आप वीक बॉन्ड बताते हो। तो बात सिर्फ यहां पर ऑर्गेनिक में पी ऑर्बिटल्स की चलेगी, unhybrid p orbital gives the collateral overlapping only. So यही पाई बॉन्ड बनाने का काम करेंगे। क्लियर है? ये आप लोगों की बात हो चुकी है ये हम लोगों की बात हो रही है ओवरलैपिंग कंसेप्ट की। अब ओवरलैपिंग में कुछ एग्जांपल्स, उदाहरण आप लोगों को बताते हैं। जैसे पहला उदाहरण दे रखा है हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच sigma bond, H two molecule, H two gas होती है, एच टू मॉलिक्यूल के बीच में जो सिग्मा बॉन्ड है ये वन एस और वन एस ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से बन रहा है, कोएक्सियल से बन रहा है, स्ट्रॉन्ग ओवरलैपिंग से बन रहा है। ध्यान रखना, स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है अपने आप में एच, एच और एच के बीच में, क्योंकि वन एस और वन एस में साइज बहुत छोटा है। थोड़ी देर में आप आगे ओवरलैपिंग को, को बॉन्ड स्ट्रेंथ से कोरिलेट करेंगे। तो स्टूडेंट ध्यान रखना, ये तो बात हो रही है एच टू की। इसी तरह एफ टू और एच एफ, एच एफ में आप फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन चेक करना हेलोजन का, तो आप देखोगे कि इसके बाह्यतम कोश में वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन रहते हैं, एक इसे लेना है और ये साझित कर लिया, ये शेयर हो गया हाइड्रोजन के साथ में, इसका ऑक्टेट पूरा हो गया। लेकिन इसके वैलेंस शेल कौन सा होता है, टू पी। फ्लोरीन का वैलेंस शेल होता है टू पी, नीचे चलोगे ग्रुप में क्लोरीन थ्री पी, ब्रोमीन फोर पी और आयोडीन का फाइव पी। साइज बढ़ता जाएगा, साइज बढ़ेगा तो ओवरलैपिंग घट जाएगी। तो ये आपको थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत कंसेप्ट जो अभी थोड़ी देर में आएगा ओवरलैपिंग, और उससे हम बॉन्ड स्ट्रेंथ को कोरिलेट करेंगे। तो स्टूडेंट्स एच एफ में one S two P, H two में one S one S, axial है, सब में कोएक्सियल ओवरलैपिंग है। एफ टू में two P two P coaxial. अब आप आओ कार्बन के केस पे। सबसे पहले मैथेन। मैथेन में कार्बन जब भी आ जाए आप नॉर्मल अनहाइब्रिड ऑर्बिटल नहीं बताओगे, आप बात करोगे सीधे हाइब्रिडाइजेशन की। यदि वो टेट्रावेलेंट सारे के सारे सिग्मा बॉन्ड है तो आप कहोगे कार्बन एस पी थ्री है, तो इसका एस पी थ्री और हाइड्रोजन का वन एस कोएक्सियल ओवरलैपिंग, ये सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं। चारों sigma bond S P three S overlapping से बन रहे हैं। ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, बॉन्ड को इंडिकेट करके दे देता है, पूछ लेता है कि यहां बताइए क्या ओवरलैपिंग चल रही है, ऑर्बिटल में दे देगा और उसके साथ में मेंशन कर देगा कोएक्सियल या कोलेटरल, तो आपको पहचानना है। एथेन में, एथेन में कार्बन कार्बन सिग्मा बॉन्ड का formation S P three S P three coaxial overlapping से होता है। इसी तरह इथीन के अंदर, इथीन के अंदर carbon carbon sigma bond S P two S P two coaxial से बनता है, जबकि carbon carbon pi bond unhybrid P orbital समपार्श्वीय यानी कोलेटरल ओवरलैपिंग से बनता है। कंसेप्ट आप सीख के चल रहे हो, मेरी बातों को आप ध्यान से समझ के चल रहे हो, तो I think आप लोगों को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। जहां कोई बात आपको लगे कि समझ नहीं आई, वीडियो को वापस पीछे ले जाओ और वापस रिपीट करके सुन लो कि क्या बोला है मैंने जो है। स्टूडेंट्स ये देखो, ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन और हाइड्रोजन के बीच अगर मैं करूं इस बॉन्ड की बात, सिग्मा बॉन्ड की, ये किस ओवरलैपिंग से बन रहा है? सिग्मा बॉन्ड है तो कोएक्सियल से बन रहा है। एस पी और एस ऑर्बिटल, एस कौन सा? वन एस, और एस पी कौन सा? टू एस पी, क्योंकि टू शेल है ना, ऑर्बिट कौन सा है कार्बन का? टू, तो टू एस पी और वन एस। तो बोले हाइब्रिड में भी अपन टू लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल सौ परसेंट। इसका हाइब्रिड कौन सा है? टू वाला है।
अगर नीचे चलोगे इसमें सिलिकॉन के अंदर तो थ्री वाला काम आ जाता है हाइब्रिडाइजेशन में, तो फर्क पड़ता है उसका, बिल्कुल फर्क पड़ता है, ध्यान रखना। बेंजीन के अंदर सिग्मा बॉन्ड जो इंडिकेट कर रहे हैं कार्बन हाइड्रोजन का, वो sp2 और s overlapping से बन रहा है। आपने कंसेप्ट सीख लिया है तो आप किसी भी बॉन्ड का बता सकते हो। और ये वो फिर आ गया एक्सेप्शनल केस जो मैंने थोड़ी देर पहले कहा था, ये सवाल एग्जाम में बनता है, इंपॉर्टेंट है ये। क्या पूछता है? बेंजाइन या एराइन जो इंटरमीडिएट होता है मध्यवर्ती, उसमें कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड का फॉर्मेशन किन ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग से हो रहा है? तो स्टूडेंट्स sp2 sp2 orbital की ओवरलैपिंग से हो रहा है। लेकिन अगर आपसे कोई कहे कि ये कोएक्सियल है या कोलेटरल है तो उन दोनों ही मत बताना। ये तीसरी टाइप की नई ओवरलैपिंग एक्सेप्शनल में आती है, जिसे हम कहते हैं ओब्लिक ओवरलैपिंग। ओब्लिक ओवरलैपिंग आप साइक्लोप्रोपेन के केस में भी देखोगे। किसमें देखोगे आप ओब्लिक ओवरलैपिंग स्टूडेंट्स? आप देखोगे साइक्लोप्रोपेन के केस में, जहां बनाना बॉन्ड की बात हम करते हैं, वहां भी ओब्लिक, क्योंकि वहां स्ट्रेन आ जाती है। इसी तरह इस मॉलिक्यूल में भी स्ट्रेन आ जाती है। जहां ओब्लिक ओवरलैपिंग होगी वहां एंगल स्ट्रेन आएगी ही आएगी, वो वीक बॉन्ड बनेगा। तो ये सारा कंसेप्ट जब बेंजाइन आप देखोगे तब आ जाएगा। ओवरलैपिंग हो गया, कोवेलेंट बॉन्ड की चर्चा हो गई। स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं और आगे अब मैं बात करता हूं। देखो इसके बाद हाइब्रिडाइजेशन मैंने आप लोगों को सिखाया, sp3, sp2 और sp। कुछ केस हाइब्रिडाइजेशन के देखो मैंने लिए हुए हैं, जैसे एलीन का केस मैंने रख रखा है। एलीन के केस में सवाल बनता है एलीन के केस का, आपको बस इतना देखना है कि कार्बन टेट्रावेलेंट तो होगा ही होगा, कितने सिग्मा और कितने पाई है। इस कार्बन में तीन सिग्मा है, एक पाई है, ये sp2। इस कार्बन में दो सिग्मा है, दो पाई है, ये sp। इस कार्बन में एक पाई और तीन सिग्मा है, ये sp2। आपको पता है सवाल कैसे बनता है एलीन का? C3H4 या एलीन में जो तीन कार्बन होते हैं उनका हाइब्रिडाइजेशन क्रमशः होगा, क्रमशः होगा तो sp2, sp और sp2 क्रम से बताओ, चाहे इधर से चलो चाहे इधर से चलो, sp2, sp, sp2। कितना बढ़िया सवाल होगा। या फिर क्या सवाल पूछ चुका है एक बार, एलीन में जो सेंट्रल कार्बन है उसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा? sp होगा। क्लियर है? कार्बन सबऑक्साइड C3O2 एक गैस होती है कार्बन सबऑक्साइड, इसका देख लो आप, इसकी चर्चा कर लो। तीनों ही कार्बन में दो सिग्मा और दो पाई है, तीनों कार्बन sp hybrid होंगे। यह अपवाद नहीं है, नॉर्मल केस है। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के जो हाइब्रिडाइजेशन होते हैं, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के जो हाइब्रिडाइजेशन आप देखोगे वो आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में और बेटर देख लोगे, मुझे यहां पर अलग से बताने की जरूरत नहीं है, ये ध्यान रखना। वो आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में वीएसईपीआर थ्योरी में आप उनकी शेप भी देखोगे, है ना, lone pair bond pair lone pair lone pair, सबके रिपल्शन वगैरह के सारे कंसेप्ट आप लोग जो है वो सीखोगे। देखिए एक एग्जांपल ये ऊपर जो बता रखा है बॉन्ड स्ट्रेंथ का, carbon carbon single, carbon carbon double, carbon carbon triple bond.
जाहिर सी बात है जो ट्रिपल है वहां एक सिग्मा पहले से है, दो पाई है, सबसे ज्यादा बॉन्ड स्ट्रेंथ, सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गर बॉन्ड यही होगा, है ना। उससे कम कार्बन कार्बन डबल और उससे कम कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड। एक चीज आप क्या पढ़ते हो, एक चीज आप पढ़ते हो, एक चीज आप पढ़ते हो कि bond strength it is directly proportional to bond energy, dissociation energy it is directly proportional to bond order, it is inversely proportional to bond length. पढ़ते हो ना? तो बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की होती है, 1.54 एंगस्ट्रॉम होती है। उसके बाद कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड 1.34 लगभग, और 1.20 एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम में यूनिट बताइए बॉन्ड लेंथ की। बॉन्ड लेंथ कम, यहां थोड़ी और ज्यादा, यहां सबसे ज्यादा सिंगल बॉन्ड में, जबकि बॉन्ड ऑर्डर या बॉन्ड एनर्जी वो सबसे ज्यादा इसमें होगी। तो उल्टा इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशनशिप चलता है। तो ऐसे भी क्वेश्चन एग्जाम में बन जाते हैं, ध्यान रखना, मेरी बात ध्यान से समझना। इसके बाद देखो कैसे सवाल आ जाते हैं एग्जाम में बन जाता है, जैसे कि ये स्ट्रक्चर बना के दे दी और आपसे पूछ लिया sp2 sp2 सिग्मा बॉन्ड्स की संख्या बताइए। sp2 sp2 ओवरलैपिंग से बनने वाले sigma bonds, number of sigma bonds बताइए। तो भैया sp2 पहले कार्बन्स को चेक कर लो, और sp2 sp2 वाले सिग्मा बॉन्ड 1 2 3 और 4 होंगे, 4 सिग्मा बॉन्ड्स। या फिर कई बार क्या सवाल पूछ लेता है, एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर का नाम दे दिया या स्ट्रक्चर बना के दे दिया और आपसे पूछ लिया इसमें नंबर ऑफ सिग्मा और पाई बॉन्ड की संख्या बता दीजिए, तो उसमें पूरी स्ट्रक्चर को ओपन कर लेते हैं और उसके बाद गिन लेते हैं। ये इजी क्वेश्चन है, लेकिन कैंडिडेट सिली मिस्टेक कर जाता है जल्दबाजी में। टालुइन का पूछ लिया एक बार, टालुइन का, टालुइन में पूछ लिया कि टोटल नंबर ऑफ सिग्मा और पाई बॉन्ड बताइए, और जल्दबाजी में कैंडिडेट हाइड्रोजन निकालना भूल गए, हाँ इधर वाले, और गड़बड़ कर दी। तो ये बहुत सिली मिस्टेक्स कई बार एग्जाम्स में, ये इस तरह की चीज जो है वो नहीं होनी चाहिए स्टूडेंट्स, ये ध्यान रखना। ओवरलैपिंग वर्सेस बॉन्ड स्ट्रेंथ जो है ये आप लोगों को नेक्स्ट जो वीडियो आएगा मेरा उसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा। ओवरलैपिंग से बॉन्ड स्ट्रेंथ को कैसे, एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग जितना ज्यादा बॉन्ड स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा। तो ये एक बेहतरीन कंसेप्ट होगा। लेकिन और इससे कंफर्म सवाल आरपीएससी 2020 में पूछा गया फर्स्ट ग्रेड में, 2016 में आ चुका है, और अभी जो कॉलेज लेक्चरर हुई उसमें आ चुका है। इससे तो कंफर्म क्वेश्चन आता है आज के टाइम पर, ये ट्रेंड में है। अगला वीडियो मेरा यहीं से शुरू होगा जिसमें overlapping bond strength, bond energy, bond length के कंसेप्ट आप लोगों को बताए जाएंगे। और फिर फंडा ये GOC का चैप्टर नंबर 2 जिसमें सारे inductive effect, resonance, hyper conjugation, aromaticity, वो आगे धीरे धीरे वीडियोस चलेंगे। क्लियर? तो आज के इस वीडियो में इतना मोर देन सफिशिएंट है। अगले वीडियो में आप लोगों से मुलाकात होगी। Good bye students.